लोकसबच उनाओं के मदे नजर दिल्ली में एक बार फिर से आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच गडबंदन की सुबगाहट तेज हो गई है इसके चलते आज कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी ने अपने आवाज पर एक एहम बैठक बुलाई है और इस बैठक में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक्ष शीला दिक्षित पार्टी के तीनों कारेकारी अध्यक्ष और दिल्ली कॉंग्रेस के प्रभारी PC चाको भी मौजूद रहेंगे माना ये भी जा रहा है कि आगामी लोकसबद चुनाओं के चलते आज कॉंग्रेस पार्टी पूरी तरह से आपके साथ गडबंदन पर फैसला ले सकती है और साथी कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी एक बार फिर पार्टी पदादिकारियों से दिल्ली की परिस्तितियों पर चर्चा करेंगे आपको पता दे कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की सातों सीटों पर अपने उमीदवारों को अहलान कर दिया है और चुनाव अभियान भी शुरू कर दिया है लेकिन सूत्रों का मानना है कि दोनों पार्टी ओं में अभी भी गडबंदन को लेकर बातचीत जारी है